हेलो दोस्तों, राधे राधे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं असली गोपी चंदन कैसे पहचाने। दोस्तों, असली गोपी चंदन पहचानना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि जो गोपी चंदन है वो भी एक मिट्टी है और जो डुप्लीकेट बनाते हैं वो भी मिट्टी से बनाते हैं, तो काफ़ी डिफ़िकल्ट है। दोस्तों, जो ये मेरे हाथ में गोपी चंदन दिख रहा है, ये मैंने एक तीर्थ यात्री से बुलवाए थे। वो गए थे गुजरात के द्वारका, गोपी तलई से वो ये बुलवाया मैंने। और जो ये मेरे पास दो दिख रहे हैं, एक वाइट एंड येलो, ये ओमकारेश्वर का है। दोस्तों, जो असली गोपी चंदन है उनमें कोई ज़्यादा कलर नहीं होता है ख़ास, जैसे इसमें देख रहे हो आप, ये सिर्फ हल्के कलर के होते हैं, हल्के पीला कलर। दोस्तों, कई लोगों ने मुझे कमेंट किया कि हम इसे ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। दोस्तों, इसे ऑनलाइन ना ख़रीदें क्योंकि ये नकली आ सकता है। अगर आप इसे दुकान से लेते हैं तो आपको ये नकली वाला पाँच से दस रुपये में मिल जाएगा, इसलिए आप ऑनलाइन इसे ना ख़रीदें क्योंकि आपको ये ऑनलाइन में कम से कम सौ दो सौ ऐसा कुछ मिलेगा। देखिए दोस्तों, जो आप देख रहे हैं ये मेरे हाथ में पतला वाला, ये असली गोपी चंदन होने, और ये जो मोटा वाला देख रहे हैं दोस्तों, जो नकली चंदन रहता है उसमें से ये कुछ पाउडर जैसा हिटता है। ये देखिए, पूरा हाथ मेरा पीला हो गया है। ये देखिए दोस्तों, अब हम असली पर हाथ घिस के देखते हैं। ये देखो दोस्तों, कुछ भी ये पीलापन नहीं छोड़ रहा है, ये असली है। दोस्तों, ये आप किसी भी मतलब जो जाते हैं गुजरात, गुजरात के द्वारका या फिर कोई भी दर्शन करने जाते हैं तो आप उनसे बुलवा सकते हैं, वो आपको असली शुद्ध प्योर गोंदन आपको ला के दे देंगे। दोस्तों, तो मेरी ये जानकारी आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। कुछ भी अगर इससे संबंधित आपको क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। राधे राधे।